patliputra university में 13 जनवरी को सीनेट की बैठक होनी है, लेकिन इस बैठक में बिहार के राज्यपाल rajendra vishavnath arlekar के हिस्सा लेने पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। दरअसल इससे पहले 12 अक्टूबर को PU के सीनेट की बैठक हुई थी। इस बैठक में गवर्नर के सामने ही सीनेट के तमाम सदस्यों, जनप्रतिनिधियों ने कुलपति प्रोफेसर R.K Singh पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगाए थे और उन पर कार्रवाई की मांग की थी, लेकिन rajbhawan ने सीनेट सदस्यों और जनप्रतिनिधियों की मांग पर कोई एक्शन नहीं लिया। ऐसे में सीनेट के सदस्यों और जनप्रतिनिधियों की ओर से ये सवाल उठाए जा रहे हैं कि आखिर जिन पर कार्रवाई होनी चाहिए उसे महिमा मंडित करने गवर्नर सीनेट की बैठक में क्यों आ रहे हैं। माना जा रहा है कि patliputra university की कल यानी 13 जनवरी को होने वाली बैठक काफी हंगामेदार होगी और एक बार फिर सीनेट के सदस्य और जनप्रतिनिधि कुलपति प्रोफेसर R.K Singh के भ्रष्टाचार का मुद्दा गवर्नर के सामने जोर शोर से उठाएंगे। सीनेट के सदस्यों और जनप्रतिनिधियों का आरोप है कि patliputra university के कुलपति प्रोफेसर R.K Singh के कार्यकाल में यूनिवर्सिटी और कॉलेजों में भ्रष्टाचार चरम पर है। प्रभारी प्राचार्य, बर्सर की नियुक्तियां और शिक्षकों के तबादले में खुलेआम पैसे लिए जा रहे हैं। प्रभारी प्राचार्य की नियुक्ति पर 35 से 40 लाख और बर्सर की नियुक्ति पर 10 से 15 लाख की राशि फिक्स कर दी गई है। इतना ही नहीं, प्रभारी प्राचार्य को तो हर साल कॉलेज के मुताबिक 5 से 10 लाख रुपए देने तय कर दिए गए हैं। PU के कुलपति का ये रवैया तब है जब सीनेट के सदस्यों और जनप्रतिनिधियों ने गवर्नर से लेकर सीएम तक इसकी शिकायत की है और सीनेट की बैठक में इस मुद्दे को जोर शोर से उठाया है। सूत्रों के मुताबिक द्वारका कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर जगन्नाथ प्रसाद गुप्ता ने rajbhawan, निगरानी विभाग और मुख्यमंत्री nitish kumar को पत्र लिखकर कुलपति प्रोफेसर R.K Singh पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगाए, लेकिन बाद में डॉक्टर जगन्नाथ प्रसाद गुप्ता ने कुलपति R.K Singh के साथ सेटिंग कर ली। इसके बाद असली खेल शुरू हुआ। पहले तो जगन्नाथ गुप्ता को बीडी कॉलेज से राजगीर ट्रांसफर कर दिया, फिर उन्हें द्वारका कॉलेज का प्राचार्य बना दिया गया। कुलपति R.K Singh की मनमानी और तानाशाही का अंदाजा इससे भी लगाया जा सकता है कि गवर्नर के आदेश के बाद भी उन्होंने ए एन एस कॉलेज बाढ़ के प्रभारी प्रिंसिपल ध्रुव कुमार को हटाया नहीं, बल्कि तमाम नियमों और कायदे को ताक पर रखकर उन्हें राजनीति विज्ञान का पीजी हेड बना दिया। ऐसी चर्चा है कि ध्रुव कुमार ही कुलपति के काले कारनामों का हिसाब किताब रखते हैं और तमाम वसूली कुलपति इन्हीं के जरिए करते हैं। सीनेट के सदस्यों और जनप्रतिनिधि कुलपति पर जात पात को बढ़ावा देने का आरोप लगाते हुए कहते हैं कि exam controller Manoj Kumar, registrar Shalini Singh और एफओ विपिन कुमार सभी एक जाति विशेष से आते हैं। ये सभी मिलकर यूनिवर्सिटी को लूटने में लगे हैं। आरोप तो ये भी है कि एक खास सिक्योरिटी एजेंसी रिद्धि सिद्धि सर्विस की सेवा अलग अलग कॉलेजों में अलग अलग रेट पर ले रखा है, जो बाजार से दो से तीन गुना ज़्यादा है। इसका न सिर्फ सीनेट के सदस्य और जनप्रतिनिधि विरोध कर रहे हैं, बल्कि तमाम छात्र संगठनों की ओर से कुलपति R.K singh के खिलाफ आवाज़ बुलंद किया जा रहा है। लेकिन कहावत है कि जब सैया भय कोतवाल तो डर काहे का, और ये कोतवाल कौन है आप समझ ही गए होंगे। Yogesh Chakraborty, rad news, Patna.